केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह 3 सितंबर को चित्रकूट से BJP की जन आशीर्वाद यात्रा का शुभारंभ करेंगे। प्रदेश में 5 संभागों से यात्राएं शुरू होंगी और भोपाल पहुंचेंगी। इसका रोड मैप भी तैयार कर लिया गया है। BJP प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा और केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने इसकी जानकारी दी।
कि भारतीय जनता पार्टी इन 5 अपनी जन आशीर्वाद यात्राओं को मध्य प्रदेश के अंदर जो शुरुआत कर रही है, उसमें हमारी एक केंद्रीय टोली बनी है। उस केंद्रीय टोली के अंदर आदरणीय भूपेंद्र सिंह जी हमारे वरिष्ठ मंत्री हैं, वो इस यात्रा के संयोजक हैं। विनोद गोटिया जी जो हमारे मध्य प्रदेश राज्य पर्यटन विकास निगम के अध्यक्ष हैं, वो इस टोली के सदस्य हैं। कि जो यात्रा क्रमांक 1 है, तो यात्रा क्रमांक 1 के अंदर जो ये यात्रा विंध्य क्षेत्र से शुरू होगी, इसके संयोजक श्री गणेश सिंह जी हमारे सतना के सांसद और सह संयोजक श्री ब्रजेंद्र प्रताप सिंह जी हमारे मंत्री हैं पन्ना के, वो इसके सह संयोजक हैं। इसी प्रकार से जो यात्रा क्रमांक 2 है, इस यात्रा क्रमांक 2 ये महाकौशल क्षेत्र की होगी। श्री उदय प्रताप सिंह जी सांसद इसके संयोजक हैं और श्री अभिलाष पांडे हमारे युवा मोर्चे के पूर्व अध्यक्ष, ये उसके सह संयोजक हैं। इसी प्रकार से यात्रा क्रमांक 3 जो हमारे इंदौर, विशेष तौर पर इंदौर संभाग से जिसकी शुरुआत होगी, ये यात्रा क्रमांक 3 शंकर ललवानी जी हमारे सांसद इंदौर के इसके संयोजक हैं। जयपाल चावड़ा हमारे आईडीए के अध्यक्ष हैं, वो इसके सह संयोजक हैं। इसी प्रकार से यात्रा क्रमांक 4 जो खास तौर पर मालवा में उज्जैन का जो क्षेत्र है हमारा, इसमें श्री बंसीलाल जी हमारे किसान मोर्चे के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं, ये हमारे संयोजक हैं और तेज बहादुर जी ये हमारे इसके सह संयोजक हैं। इसी प्रकार से यात्रा क्रमांक 5 ये ग्वालियर चंबल रीजन में होगी। रणवीर रावत जी प्रदेश के महामंत्री संयोजक हैं और मुकेश चौधरी प्रदेश के उपाध्यक्ष ये इस यात्रा के सह संयोजक हैं। तो इस प्रकार से पांचों यात्राओं की रचना हमने जिला और विधानसभा से लेकर नीचे तक इन यात्राओं के बारे में एक स्ट्रक्चर जिसे हम कहते हैं उसको खड़ा करने का काम इस यात्रा के माध्यम से किया है। जो यात्रा क्रमांक 1 है, यात्रा क्रमांक 1 3 तारीख को चित्रकूट से जिसकी शुरुआत होगी और इस यात्रा का शुभारंभ हमारे देश के गृह मंत्री, वरिष्ठ नेता जिन्होंने मध्य प्रदेश का रिपोर्ट कार्ड प्रस्तुत किया, माननीय अमित शाह जी इस यात्रा क्रमांक 1 का शुभारंभ चित्रकूट से आशीर्वाद लेकर के कामतानाथ जी का इसकी शुरुआत वहां से करेंगे। और इसके बाद ये यात्रा निवाड़ी से होते हुए भोपाल पहुंचेगी। यात्रा क्रमांक 2 ये 5 तारीख को मंडला से प्रारंभ हो गई और मंडला से प्रारंभ होकर के जबलपुर नगर से होते हुए भोपाल पहुंचेगी। पूरे यात्रा में डिटेल आपको इसका मिलेगा। तो इस दिशा में इस यात्रा में भी हमने अनुरोध किया है कि माननीय गृह मंत्री जी मंडला में इस यात्रा का भी शुभारंभ करें 5 तारीख को। इसी प्रकार से यात्रा क्रमांक 3 ये खंडवा से प्रारंभ होगी। दादा धूनी वाले का आशीर्वाद लेकर के हमारे देश के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष, देश के रक्षा मंत्री आदरणीय राजनाथ सिंह जी से हमने अनुरोध किया है कि वो इस यात्रा का शुभारंभ वहां से करें। उसकी अनुमति मुझे लगता है कि जल्दी उसकी मिलेगी। सैद्धांतिक अनुमति मिली है, लेकिन ऑफिशियली आपको इसकी जानकारी भी मिलेगी। इसी प्रकार से यात्रा क्रमांक 4 सितंबर को ही ये हमारा जो उज्जैन का बेल्ट है, नीमच से जो मैंने कहा शुरुआत इसकी होगी, बुधनी होते हुए ये भोपाल पहुंचेगी और इस यात्रा का शुभारंभ भी उसी दिन आदरणीय राजनाथ सिंह जी करें। इसी प्रकार से यात्रा क्रमांक 5 जो चंबल क्षेत्र की है, ये यात्रा भी 6 सितंबर को श्योपुर बड़ौदा नगर जो श्योपुर का है वहां से यात्रा प्रारंभ हो और रायसेन होते हुए भोपाल पहुंचेगी। माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा जी इस यात्रा की शुरुआत करें, ऐसा हम सब लोगों ने मिलकर के उनसे अनुरोध किया है। और ये यात्रा कोई 17 दिन कोई 18 दिन कंप्लीट करते हुए लगभग 21 तारीख को इन यात्राओं को ऑफिशियली वहां पर ये समाप्त होंगी, लेकिन 25 तारीख को इन यात्राओं का समागम भोपाल के अंदर कार्यकर्ता महाकुंभ में होगा। इस कार्यकर्ता महाकुंभ में लगभग 10 लाख कार्यकर्ता पूरे मध्य प्रदेश के उपस्थित हों। पिछली बार भी लगातार बड़ी संख्या में हर कार्यकर्ता महाकुंभ में लोग आए हैं, तो इस बार भी हम इस प्रकार का प्रयास यात्राओं के माध्यम से जो मोबिलाइजेशन होगा हम ये करने वाले हैं। और हमने अनुरोध किया है कि माननीय प्रधानमंत्री दुनिया के सर्वाधिक लोकप्रिय नेता कार्यकर्ता महाकुंभ को संबोधित करें और चुनाव को, जिसको हम कहते हैं कि हमेशा से 25 सितंबर को हम चुनाव की रणभेरी की आगाज उस कार्यकर्ता महाकुंभ से होता है, तो इसलिए माननीय प्रधानमंत्री जी करें ये प्रयास। हम सब लोग 25 तारीख को हमने ये प्रयास किया कि माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी इस कार्यकर्ता महाकुंभ को संबोधित करें।